सुशान सिंग राजपूत की हत्या के बाद कई चीज़े बाहर निकल के आई हैं कुछ मैंने इंटर्व्यूस पढ़े हैं कुछ डिरेक्टली भी बात की है तो उनके पिता जी का कहना है कि वो फिल्म इंडस्ट्री में हो रही ही कैसे कत्रा कत्रा करके उनका दिमाग तोड़ा गया है उनको मारा गया है तो ब्लाइन आइटम आप इसलिए लिखते हैं क्योंकि आप जब जूठ लिखना होता है आपको के अंगेस्ट को इलीगल एक्शन नहीं लिया सकता क्योंकि आपको तो नाम ही नहीं लिखा मगर उसकी जो डिस्क्रिप्शन होती है जैसे मेरे बारे में लिखा जाएगा कि जिस लड़की के गुंगराले बाल है जिसको नैशनल अवर्ड मिला हुआ है साइकोटिक है इस तरह से जो की मनाली से डिस्क्रिप्शन पूरी दी जाएगी मगर नाम नहीं लिखा जाएगा 23 ऑगस्ट 2017 को बॉलिवूड लाइफ सुशान के बारे में लिखता है कि वो जब भी सेक्स करता है तो सिर्फ अपने ही गाने सुनता है वो सबसे बड़ा नार्सिस्स्ट है 16 दिसम्बर 2016 में मुंबई मीरर लिखता है कि सुशान एक ट्रक ड्राइवर की तरह लगता है कितने अंगिनत जूट और यह जो बुद्धी जीवी जर्रलिस्ट है यह जो चील का हुए गिद है जो मुवी माफिया के पाले हुए है यह इसको मेंटल, इमोशनल, साइकोलोजिकल लिंचिंग को जर्नलिजम कहते हैं मेरे बारे मैं ऐस तक जो भी कहा गया मैंने कुछ निका लेकिन जब एक सुतंतरता सेनानी के खिलाफ गंदगी लिखी गई मैंने उस जर्नलिस्ट को कांफरेंट किया आपको पता है उसी राचार सीनि जर्नलिस्ट ने मेरे खिलाफ एक गिल्ड बनाई एलान किया गया कि इसकी फिल्म को बैंक किया जाए फ्लॉप किया जाए आपको तीन हजार जर्नलिस्ट गैंग अप होते हैं एक अकेली लड़की पर उसकी इमोशनल लिंचिंग करते हैं सरयाम और यह समाज कुछ नहीं कह बढ़ा है और कभी आवास ने यह पढ़ते हैं सकारे लेते हैं कभी आपने सोचा है कि कभी नेपो किट्स के बारे में यह क्यों नहीं लिखा जाता है तो यह अन्याए का फंदा किसी बिन आपके बच्चों के गले में लटका मिलेगा तुसलिए जब तालियां बजएगी और सीठियां बजे की तब आपको पता चलेगा कि क्या गुजरती होगी